समय के पास इतना समय नहीं है कि आपको फिर से समय दे सके, इसलिए आप जो करना चाहते हैं वह आज से ही शुरू कर दें। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों, नया साल आपकी ज़िंदगी में ढेर सारी खुशियाँ लेकर आए, इसी मनोकामना के साथ दोस्तों हम आपको नौ वर्ष 2019 की ढेर सारी शुभकामनाएं देते हैं। दोस्तों, इन न्यू ईयर नई उम्मीदों, इच्छाओं, आशाओं तथा संभावनाओं को तलाशने का एक खूबसूरत मौका है। तो मैं भगवान से बस यही प्रार्थना करता हूँ 2019 में आप सभी की गवर्नमेंट जॉब जरूर लग जाए। ठीक है दोस्तों, चलिए तो फिर न्यू एनर्जी के साथ आज से लग जाते हैं एक नए टारगेट के साथ। फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, केंद्रीय सूचना आयोग में मुख्य सूचना आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों, केंद्रीय सूचना आयोग में मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया गया है सुधीर भार्गव को। ठीक है, यानी कि ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि भारत सरकार ने सुधीर भार्गव को केंद्रीय सूचना आयोग में मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया है। दोस्तों, बता दें कि भारत सरकार ने पूर्व आईएएस ऑफिसर यशवर्धन कुमार सिन्हा और पूर्व आईआरएस अधिकारी बंजा एन सरना और पूर्व आईएएस नीरज कुमार गुप्ता और पूर्व विधि सचिव सुरेंद्र चंद्र को सूचना आयुक्त नियुक्त किया है। ठीक है, और दोस्तों आपको बता दें ये जो सीआईसी यानी केंद्रीय सूचना आयोग, इसकी स्थापना कब हुई थी? 12 अक्टूबर 2005 में केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना हुई थी। और दोस्तों जो भारत में आरटीआई यानी राइट टू इन्फॉर्मेशन है, सूचना का अधिकार, ये भी 12 अक्टूबर 2005 से लागू हुआ था। ठीक है, इसी दिन केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना हुई थी। तो नया मुख्य सूचना आयुक्त चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर किसे नियुक्त किया गया है? सुधीर भार्गव को नियुक्त किया गया है। तो ये आप पॉइंट जरूर याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 2019 के लिए राष्ट्रीय नृत्य शिरोमणि पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? दोस्तों 2019 के लिए राष्ट्रीय नृत्य शिरोमणि पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा अनिंदिता नियोगी अनाम, यानी कि ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि अमेरिका आधारित कथक प्रतिनिधि अनिंदिता नियोगी अनाम को 2 जनवरी 2019 को 2019 के लिए राष्ट्रीय नृत्य शिरोमणि पुरस्कार सम्मानित किया जाएगा। दोस्तों आपको बता दें कि उन्हें यह पुरस्कार दुनिया भर में जो कथक नृत्य को बढ़ावा देने के लिए दिया जाएगा। ठीक है, और यह पुरस्कार उन्हें कटक में दसवें कटक महोत्सव अंतर्राष्ट्रीय नृत्य और संगीत समारोह के उद्घाटन दिवस पर प्रदान किया जाएगा। ठीक है, 2019 के लिए दोस्तों राष्ट्रीय नृत्य शिरोमणि पुरस्कार किसे सम्मानित किया जाएगा? आनंदिता नियोगी अनाम को। ठीक है, यह याद रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है दोस्तों, किस राज्य में धर्मेंद्र प्रधान ने उज्ज्वला सैनिटरी नैपकिन पहल शुरू की है? तो कि दोस्तों ओडिशा में, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, जो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान जी ने 30 दिसंबर को ओडिशा में उज्ज्वला सैनिटरी नैपकिन पहल शुरुआत की है। दोस्तों इस पहल के तहत तेल विपणन कंपनियां ओडिशा में सामान्य सेवा केंद्रों में 100 विनिर्माण इकाइयों की स्थापना करेंगी। इसका उद्देश्य क्या है इस मिशन का? तो इसका उद्देश्य दोस्तों महिला स्वच्छता और स्वास्थ्य पर महिलाओं को शिक्षित करना और कम लागत वाले पर्यावरण के अनुकूल इसमें सैनिटरी पैड तक पहुंचने में इसमें सुधार करना। ठीक है, तो धर्मेंद्र प्रधान जी ने उज्ज्वला सैनिटरी नैपकिन पहल कहाँ शुरू की? ओडिशा में। ओडिशा कैपिटल क्या है दोस्तों? याद रखिएगा भुवनेश्वर ओडिशा कैपिटल, और यहाँ के गवर्नर हैं गणेशी लाल, और सीएम की बात करें तो नवीन पटनायक हैं। ठीक है, तो आप याद रखिएगा ओडिशा का जो डांस है वो है ओडिसी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फटाफट।
किस राज्य सरकार ने एक नया आध्यात्मिक विभाग बनाने का निर्णय लिया है? तो ये दोस्तों मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। एमपी गवर्नमेंट ने दोस्तों मध्य प्रदेश में नया आध्यात्मिक विभाग बनाने का फैसला किया और आपको बता दें धार्मिक न्यास एवं धर्म, जो धर्मस्व विभाग है, आनंद विभाग, इसका जो है नवगठित विभाग में इसका विलय किया जाएगा। और दोस्तों आध्यात्मिक विभाग में गठन का उद्देश्य क्या है, इसमें जो है सभी धर्मों, संप्रदायों और विश्वासों को कवर करना और इसमें राज्य अंतर सांप्रदायिक सद्भाव और सर्वधर्म समभाव को उसमें मजबूत करना। देखिए अभी हाल में जो मध्य प्रदेश में चुनाव हुए थे, इसमें नए सीएम बन गए हैं कमलनाथ और गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट। हाल ही में मृणाल सेन का कोलकाता में निधन हो गया, वो एक प्रसिद्ध क्या थे? तो दोस्तों मृणाल सेन ये थे फ़िल्म निर्माता, ठीक है, फ़िल्म निर्माता, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों फेमस फ़िल्म निर्माता मृणाल सेन का इनका 31 दिसंबर को कोलकाता में निधन हो गया है। वो पद्म भूषण तथा दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित थे, ठीक है, इनको दो अवार्ड मिला था, पद्म भूषण और दादा साहब फाल्के पुरस्कार। दोस्तों उन्होंने अपने निर्देशन की शुरुआत 1955 में रात भोरे से की थी, ठीक है, रात भोरे। और उन्हें सामाजिक राजनीतिक मुद्दों पर भी आधारित फ़िल्म बनाने के लिए जाना जाता है। देखिए दोस्तों वो इंडियन पीपुल्स थिएटर एसोसिएशन के सदस्य भी थे, ठीक है। तो मृणाल सेन का हाल ही में निधन हो गया कोलकाता में, वो प्रसिद्ध क्या थे, फिल्म निर्माता थे, ये याद रखिएगा। दोस्तों वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखा करें, वीडियो एक नई ऊर्जा के साथ आप आज लाइक जरूर करें, आपका आज एनर्जी दिखना चाहिए न्यू ईयर में, ठीक है। फटाफट वीडियो लाइक शेयर जरूर कर दें, वीडियो को आखिरी तक जरूर देखा करें। हमारा अगला क्वेश्चन है, दांडी यात्रा नामक एक प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ किया गया? न्यू दिल्ली में, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों न्यू दिल्ली में उनतीस दिसंबर को नई दिल्ली में दांडी यात्रा नामक एक प्रदर्शनी का आयोजन किया गया है, ठीक है। इसका आयोजन जो है राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय द्वारा किया गया था। दोस्तों इस प्रदर्शनी में जो है महात्मा गांधी की एक सौ पचासवीं जयंती उत्सव का ये हिस्सा है, ठीक है। और ये दांडी मार्च है दोस्तों, दांडी यात्रा है, ये नमक मार्च या दांडी सत्याग्रह उन्नीस सौ तीस में महात्मा गांधी जी द्वारा अंग्रेज सरकार को जो नमक के ऊपर ये कर लगाने का जो कानून था उसके विरुद्ध किया गया एक सविनय अवज्ञा भंग कार्यक्रम था, ठीक है। तो याद रखिएगा न्यू दिल्ली में। फिर हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन है दोस्तों, किसने तीस दिसंबर को भारतीय सेना की गजराज कोर की कमान संभाली है? तो दोस्तों गजराज कोर की कमान संभाली है लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों लेफ्टिनेंट जनरल जो मनोज पांडे तीस दिसंबर को भारतीय सेना की गजराज कोर की कमान संभाली है और उन्होंने जो दोस्तों लेफ्टिनेंट जनरल गुरपाल सिंह संघा का स्थान लिया है, ठीक है, याद रखिएगा। और इससे पहले दोस्तों दक्षिणी जो है मुख्यालय कमान में स्टाफ चीफ थे। और जो गजराज कोर है ये क्या है, ये उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी वन में भारतीय सेना का एक सैन्य क्षेत्र था, ठीक है। तो याद रखिए गजराज कोर भारतीय सैन्य क्षेत्र, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। स्वच्छ सर्वेक्षण 2018 में सौ ठोस अवशिष्ट प्रबंधन में किसे सर्वश्रेष्ठ शहर चुना गया है? चुना गया ग्रेटर ग्रेटर हैदराबाद नगर निगम, यानी कि ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों ग्रेटर हैदराबाद नगर निगम को स्वच्छ सर्वेक्षण दो हज़ार उन्नीस में इसमें रैंकिंग में ठोस अवशिष्ट प्रबंधन में सर्वश्रेष्ठ राजधानी चुना गया है, ठीक है। और दोस्तों ये जो सर्वेक्षण है विभिन्न मानकों पर रैंक करता है? तो ये आप याद रखिएगा। स्वच्छ सर्वेक्षण दो हज़ार अठारह में ठोस अवशिष्ट प्रबंधन किसे सबसे सर्वश्रेष्ठ शहर चुना गया है? हैदराबाद नगर निगम। फिर हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन था दोस्तों, किस राज्य के M N J institute of oncology and regional cancer centre का नाम Guinness book of world record में दर्ज हो गया है? तो ये दर्ज हुआ है दोस्तों तेलंगाना, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों, तेलंगाना गवर्नमेंट ने M N J institute of oncology and regional cancer centre जो है, इसका नाम Guinness book of world record में दर्ज हो गया है। और दोस्तों आपको बता दें कि अस्पताल ने जो एक दिन में प्रोटेस्ट कैंसर के सबसे बड़े स्वास्थ्य जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया था। और दोस्तों इसके अलावा गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के अलावा अस्पताल को high range book of world record से भी मान्यता मिली है, ठीक है। तो ये मिला है तेलंगाना को। चलिए क्वेश्चन नंबर हमारा टेंथ है, उनतीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को बांग्लादेश के प्रधानमंत्री के रूप में किसने चुनाव जीता है? बांग्लादेश का नया पीएम कौन बन गए हैं, चुनाव जीत लिया है? शेख हसीना, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि बांग्लादेश के पीएम है शेख हसीना, ये तीसरी बार लगातार आम चुनाव में इन्होंने चुनाव में जीत हासिल की है। और दोस्तों उनकी सत्तारूढ़ पार्टी जो है अवामी लीग और सहयोगी दलों ने अपनी पिछली चुनाव जीत को जो है पार करते हुए तीन सौ सदस्यीय सीटों में से दो सौ अठासी जो है इसमें जीत हासिल की है। दोस्तों आपको बता दें कि बांग्लादेश की संसद में कुल 350 सीटें हैं, जिनमें से दोस्तों 50 सीटें जो रिजर्व है महिलाओं के लिए और समग्र वोट के लिए आनुपातिक आवंटित है, ठीक है। तो बांग्लादेश की लगातार तीसरी बार सी बन गई है पीएम प्रधानमंत्री शेख हसीना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा यानी आईसीसी द्वारा वर्ष दो हज़ार अठारह के लिए टी ट्वेंटी के कप्तान के रूप में किसे नामित किया गया है? टी ट्वेंटी का नया कैप्टन आईसीसी द्वारा किसे नामित किया गया दो हज़ार अठारह के लिए? हरमनप्रीत कौर को, ठीक है, ऑप्शन बी, ठीक है। देखिए दोस्तों जो न्यूजीलैंड की सूजी बेट्स है, इनको वनडे टीम का कप्तान और भारत की हरमनप्रीत कौर को टी ट्वेंटी टीम का कप्तान नियुक्त किया गया। तो आप ये याद, ये भी याद रखिएगा, वनडे टीम का कैप्टन आईसीसी द्वारा किसको बनाया गया है? न्यूजीलैंड की सूजी बेट्स को। और दोस्तों टीमों का चयन जो है वोटिंग अकादमी द्वारा किया गया, जिसमें मीडिया और प्रसारण के सदस्य भी शामिल थे, ठीक है। चलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जरूर याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, आईसीसी द्वारा दो हज़ार अठारह के लिए women cricketer of the year और women one day player of the year का खिताब किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है स्मृति मंधाना को, ठीक है, ऑप्शन ए। दोस्तों भारतीय महिला क्रिकेट टीम की उप कप्तान जो है स्मृति मंधाना को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा women cricketer of the year और women one day player of the year का खिताब जीता है इन्होंने, ठीक है। और उन्होंने दोस्तों आपको बताया दो हज़ार अठारह में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में 622 रन के साथ 12 एक दिवसीय मैचों में छः सौ उनहत्तर, सिक्स सिक्स नाइन यानी सिक्स सिक्सटी नाइन रन बनाने के लिए women cricketer of the year का पुरस्कार चुना है, इनको जीता है। और दोस्तों आपको बता दें कि झूलन गोस्वामी के बाद आईसीसी पुरस्कार जीतने वाली दूसरी भारतीय महिला खिलाड़ी बन गई हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा स्मृति मंधाना, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन क्या पूछा था, किस देश ने अपना पहला मैसेजिंग ऐप बिज वर्ड लॉन्च किया है? किया दोस्तों तुर्कमेनिस्तान ने। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था। अब देख लेते हैं आज का सवाल, जिसका आंसर आपको फटाफट कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। आज का क्वेश्चन है, एक सौ छठवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा था तो आप फटाफट कमेंट बॉक्स में ज़्यादा से ज़्यादा लोग लिखेंगे और काफ़ी डिटेल में लिखेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट भी करेंगे, ठीक है। वीडियो लाइक जरूर करें, इस वीडियो को ज़्यादा से शेयर करें सभी मित्रों के साथ। और दोस्तों आप हमारे चैनल पर रेगुलर वीडियोस जरूर देखा करें और डेली आप मॉर्निंग में पंद्रह मिनट का समय निकाल कर करेन्ट अफेयर्स वीडियो जरूर देखा करें। हर एग्जाम के लिए 2019 के लिए आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाले। एक बार फिर से आप सभी को नौ वर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं। आप लोग खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, सफल जरूर होइए और आप एक नया टारगेट सेट करिए, नया गोल सेट करिए और उसको बिल्कुल एक एक दिन आप बिल्कुल इंपॉर्टेंट समझिए, उसका बिल्कुल कीमती समय है, ठीक है। इसको बिल्कुल भी आप जो है समय बर्बाद मत होने दीजिए। एक एक सेकंड को जो है आपको इसको यूज़ करना 2019 को, और आपको ज़रूर सफल होंगे दोस्तों, मुझे उम्मीद है। आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। आपको कैसा लगता है हमारे चैनल के साथ जुड़ के 2018 में आपको क्या-क्या मिला जुड़ के और आपकी लाइफ में क्या बदलाव हुआ, आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना ज़रूर बताएं दोस्तों, शेयर जरूर अपनी यादें, ठीक है। चलिए तो फिर दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।